So hey friends, welcome to my new video. आप देख रहे हो बी प्रो इन abacus. तो आज मैं ले आया हूँ आपके लिए abacus में एक नया टॉपिक जो कि है multiplication. तो आज हम सीखेंगे multiplication, two digit multiplied by one digit. ये आज का हमारा टॉपिक है, इसे हम आज सीखेंगे। तो इसके पहले हमने सभी स्मॉल फ्रेंड्स और बिग फ्रेंड्स के फॉर्मूले सीखे हैं। अगर आपको वो सभी फॉर्मूले सीखने हैं तो मैंने उनकी playlist बनाई है स्मॉल फ्रेंड्स और बिग फ्रेंड्स नाम की, तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वो ज़रूर चेक करो, क्योंकि वो सभी फॉर्मूले बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो हमें multiplication में भी काम आते हैं। क्योंकि जब हम नंबर्स ऐसे काउंटिंग में लेते हैं तो कभी यहाँ पर से माइनस करके एक दूसरे आने वाले रॉड पर हमें ऐड करना होता है, तो ऐसे वो काम आते हैं। वो आपको एग्जाम्पल की मदद से पता चलेगा। अभी आएंगे इनमें या नहीं वो हम देखेंगे सॉल्व करके, पर बाद में ये ज़रूर आने वाले हैं क्योंकि ये multiplication भी बढ़ जाएगा। ये टू इंटू वन है तो टू इंटू टू हो जाएगा, टू इंटू थ्री हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री हो जाएगा। तब तो हमें पक्का इन सभी फॉर्मूले की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो वो सभी आप फॉर्मूले सीख लो, उसके सिवा abacus में कुछ भी हम कैलकुलेट कर ही नहीं सकते। तो चलो फिर आज हम सीखने वाले हैं multiplication. तो multiplication में हम मल्टीप्लाई जब करते हैं ना, तो हमें बस एक चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है टेबल्स। मतलब हमें भी स्कूल में टेबल्स सिखाए जाते हैं, हमें भी वो लर्न करने के लिए कहा जाता है कि जब हम छोटे थे तब दो से दस तक टेबल लर्न करो, फिर पंद्रह तक, बीस तक, ऐसे भी हमें कहा जाता है। और स्कूल की जो मेथड होती है multiplication की, उनमें भी हम टेबल्स का इस्तेमाल करते हैं। तो वैसे ही हमको abacus में भी ज़रूरत है। abacus में हमको सिर्फ टू से लेकर नाइन तक, मतलब टू टू नाइन इतने ही हमें टेबल्स की ज़रूरत है, उससे आगे की टेबल्स की ज़रूरत नहीं है। तो स्कूल के मेथड में भी सेम है। ये मैं आपको एक एग्जाम्पल की मदद से बताता हूँ कि कैसे हमें सिर्फ टू से नाइन तक टेबल्स की ज़रूरत है। मैं अभी स्कूल मेथड से ही सॉल्व करूँगा। सो यहाँ पर पहले एग्जाम्पल में हमें दिया है फोर्टी टू इंटू सिक्स। ये मैंने स्कूल के मेथड जैसा लिख दिया है, ये एक नंबर और ये एक नंबर ऐसे मल्टीप्लाई। तो ये कैसा है, ये हॉरिजॉन्टल है, तो मैंने वर्टिकल में इसे कन्वर्ट कर दिया है।
तो यहाँ पर मैं करूँगा इसका multiplication. तो यहाँ पर है सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, तो मैं यहाँ पर ऐसे दो तो लिख दूंगा और यहाँ वन कैरी ओवर करूंगा। फिर है सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पर सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व किया, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये टेबल की मुझे ज़रूरत तो पड़ी, तो twenty four plus one twenty five, तो ये ट्वेंटी फाइव ऐसे आ गया। So our answer is two hundred and fifty two. अब वही सेम मैं करूंगा abacus पर। पहले मैं एक एग्जांपल आपको सॉल्व करके बताता हूँ, फिर बाद में मैं एक्सप्लेन भी करूंगा कि कैसे हम करते हैं। सो, मैं बस अपने फिंगर्स यहाँ पर रखूंगा। ये जो हमारे रॉड्स है यूनिट और टेंस, अब कई लोग हैं ना ये सेंटर वाले लेते हैं कि सपोज ये यूनिट है ये टेंस है ऐसा, और फिर यहाँ से कैलकुलेट करते जाते हैं। तो वो आप पर ही डिपेंड करता है, आप ये भी ले सकते हो ये भी ले सकते हो, आपको जो चाहिए वो। अगर आपको ये सेंटर वाले पकड़ने हो तो आप उस पर भी कैलकुलेट कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर हमें तो यही सिखाया है इस रॉड से, तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, आपकी जो भी मेथड हो सकती है आप वैसे जा सकते हो, पर बाकी जो हमारे स्टेप्स होते हैं वो तो कांस्टेंट रहते हैं, वो सेम ही रहते हैं। तो मैं पहले तो यहाँ पर fingers रख देता हूँ, ये यूनिट रॉड है हमारा और ये टेंस रॉड है, ओके। तो फिर करूंगा मैं सिक्स इंटू टू, सिक्स टू जा कितना होता है ट्वेल्व, तो मैं ट्वेल्व लूंगा, ये टेन और ये टू ट्वेल्व, ओके। फिर उसके बाद मैं क्या करूंगा, ये जो मेरे fingers यहाँ पर है इन्हें थोड़ा सा आगे ढकेल दूंगा, मतलब ये यूनिट वाला काम हमारा हो गया है। तो ये जो इंडेक्स फिंगर है इसे मैं टेंस पर लाऊंगा, और ये जो हमारा टेंस पर था फिंगर, जो मिडल फिंगर टेंस पर था, तो उसे मैं हंड्रेड्स पर लाऊंगा। तो ऐसे मैंने इसे हंड्रेड पर ला दिया है। तो फिर मैं करूंगा सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी लिए और फोर, फोर के लिए अब हमें फॉर्मूले की ज़रूरत है कि plus four is equal to minus one plus five. So आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा आंसर आ गया है। यहाँ पर, यहाँ हमें दिख रहा है टू, ये है फाइव और ये है two, so two five two that is two hundred and fifty two. तो वही हमारा आंसर आया। तो ये मेथड एकदम वैलिड है, एकदम करेक्ट है। तो ऐसे ही हम abacus की मदद से multiplication करते हैं। हम कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे और आपको ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। तो अब हम देखते हैं सेकंड एग्जाम्पल।
तो इसमें दिया हमें 65 फाइव इंटू सेवन। अब मुझे 65 को सात से मल्टीप्लाई करना है। तो जैसे हमारे पहली स्टेप थी, पहले तो मैंने मेरे फिंगर से यहाँ पर प्लेस कर दिए यूनिट और टेंस रॉड पर। आपके abacus में आप जो भी रॉड को यूनिट और जो भी रॉड को टेंस कंसीडर करते होगे, आप वहाँ पर अपने फिंगर रख सकते हो, साथ ही आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो चलो फिर आप भी मेरे साथ कैलकुलेट करो। तो ऐसे आपने fingers रखे होंगे आई होप। फिर है सेवन इंटू फाइव। आपको क्या करना है, अब यहाँ पर जो हमें डिजिट दिया है ये डबल डिजिट है, मतलब टू डिजिट नंबर है और ये सिंगल डिजिट है। तो इसमें हम क्या करते हैं, सिंगल डिजिट से डबल डिजिट को मल्टीप्लाई करते हैं। तो आपको बस क्या करना है, ये जो सिंगल डिजिट से पहले यूनिट डिजिट को मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद ये टेंस डिजिट को। ऐसे ये स्टेप होती है टू इंटू वन multiplication में, पहले यूनिट फिर टेंस, यूनिट फिर टेंस। ओके, तो पहले हम करेंगे सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो यहाँ पर मैं लूंगा थर्टी फाइव। फिर हमारी अगली स्टेप होती है हमारे fingers ऐसे स्लाइड कर देने की, एक रॉड आगे घिसकने हैं, तो मैं ऐसे कर दूंगा यहाँ से यहाँ पर और यहाँ से यहाँ पर। ओके, फिर है सेवन इंटू सिक्स। अब सेवन सिक्स होता है फोर्टी टू, यहाँ पर ये फोर्टी लिए और टू के लिए माइनस थ्री प्लस फाइव, और हमारा आंसर भी आ गया है। सो our answer is four five five, मतलब फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव। फिर उसके बाद है एटीन इंटू सिक्स। पहले तो मैं यहाँ पर फिंगर रख लेता हूँ। फिर है सिक्स इंटू एट, तो ये मैंने यूनिट से मल्टीप्लाई किया है, इस single digit number multiply by unit place digit, so six eight ज़ा फोर्टी एट, ये फोर्टी एट लिए, फिर ये फिंगर्स ऐसे आगे सरका दिए। फिर है सिक्स इंटू वन, अब मुझे सिक्स वन सा करना है, वो है सिक्स। अब मेरा जो आंसर आया मतलब सिक्स इंटू वन सिक्स आया, तो ये यूनिट डिजिट है, मतलब सिर्फ सिंगल डिजिट है। अगर सिंगल डिजिट है तो मैं उसे यहाँ पर ले नहीं सकता, क्योंकि अभी इस हिसाब से ये हमारा यूनिट रॉड है और ये टेंस रॉड है। भले ही ये हमारा हंड्रेड वाला रॉड है, अगर हम ऐसे थ्री रॉड्स देखें, पर इन दो fingers के लिए ये यूनिट और ये टेंस हो गया टेम्पररीली, मतलब जब तक हम ये मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो ये सिक्स इंटू वन सिक्स है, तो मुझे ये छः इस रॉड पर काउंट करने होंगे, ना कि इस रॉड पर। इस रॉड पर करूंगा मतलब सिक्स वन जा सिक्स, तो ऐसा सिक्स फोर्टी एट आएगा, तो वो टोटली रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि एटीन इंटू सिक्स इतना बढ़ा नहीं जाता।
तो मुझे बस सिक्स ऐड करने हैं, तो वो मैं इस रॉड पर करूंगा अपने इंडेक्स फिंगर वाले। तो यहाँ पर प्लस सिक्स के लिए माइनस फोर प्लस टेन करना होगा। ये बिग फ्रेंड्स का formula था। अब हमारा आंसर एकदम राइट है। क्या है देखो one zero eight, so our answer is one hundred and eight, और एट इन सिक्स भी वन हंड्रेड एट ही है। ये टेबल तो आपके लर्न भी होंगे क्योंकि स्कूल में हमें बस बताते हैं बीस तक टेबल लर्न करो, बीस तक लर्न करो। पर अगर आप abacus पर सीख जाते हो और फिर उसके बाद जैसे आपकी लेवल बढ़ेगी और imagination जो टॉपिक में आपको ये multiplication जब आएगा तो आप अगर उसमें भी बहुत अच्छे से सीखते हो तो फिर आपको बहुत बड़े टेबल लर्न करने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर एग्जाम में आपको अचानक कौन सा भी नंबर आता है, ऐसे लाइक नाइन्टी नाइन इंटू नाइन आता है, मतलब ऐसा कोई तो कैलकुलेशन है maths के पेपर में, तो आप डायरेक्टली इतना आपको ऐसा नहीं करना पड़ता नाइन नाइन ज़ा एटी वन तो एट लो, नाइन नाइन ज़ा फिर से एटी वन प्लस एट और एट नाइन्टी वन, इसमें आपका टाइम जाता है। पर ये आप अपने दिमाग में ही कर सकते हो imagination की मदद से, तो वो आपको हायर लेवल में आएगा, आप फिर वहाँ कर सकते हो। abacus पर तो आप कर ही सकते हो। तो चलो फिर आगे वाला एग्जाम्पल देखते। इसमें दिया सिक्सटी फाइव इंटू फाइव, तो फाइव फाइव जब पहले करूँगा ट्वेंटी फाइव, पहले तो मैं यहाँ फिंगर रख देता हूँ, ये किए मैंने ट्वेंटी फाइव, फिर fingers मैंने आगे सरका दिए, फिर है फाइव इंटू सिक्स, तो फाइव सिक्स कितने होते थर्टी। अब ये थ्री जीरो थर्टी आया, मतलब ये टू डिजिट नंबर है, तो यहाँ पर टेंस डिजिट और यहाँ पर यूनिट डिजिट आता है, पर ये जीरो है इसलिए यहाँ पर कुछ नहीं आएगा। So our answer is three twenty five. तो इसकी बस एक ही रिक्वायरमेंट होती है कि हमें बस दो से लेकर नाइन तक टेबल लर्न होनी चाहिए। उसके बाद में अब देखो आप बस यूनिट नंबर से ही मल्टीप्लाई करते हो, तो उसके लिए बस यूनिट नंबर के ही टेबल्स आपको ज़रूरी है लर्न करने। तो अगर आपके लर्न नहीं होंगे तो आप वो पहले लर्न कर लो, उसके बाद ये प्रैक्टिस करो। फिर है फिफ्टी नाइन इंटू एट, तो पहले तो एट नाइन से करूँगा सेवेंटी टू, फिर fingers आगे लूँगा, फिर अब फाइव एट जा या फिर एट फाइव जा, एक ही बात है, वो है फोर्टी, तो ये फोर्टी। सो आर आंसर है फोर सेवेंटी टू। फिर है सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर fingers आगे ले लिए, फिर है थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, अब यहाँ पर ट्वेंटी और यहाँ पर one, so our answer is two forty five.
तो ये मैंने बस छह एग्जाम्पल ही आपको सॉल्व करा दिए हैं और वीडियो ऑलरेडी ट्वेल्व मिनट्स का हो चुका है, तो मैं नहीं चाहता कि बहुत लंबा वीडियो हो जाए। मैं इसका पार्ट टू लाऊंगा आपके लिए, जिसमें मैं और ज़रा ज़्यादा एग्जाम्पल सॉल्व करूंगा, पर क्योंकि अभी मैंने इसका एक्सप्लेनेशन दिया इसके लिए ज़रा लॉन्ग वीडियो हो गया। तो अगले पार्ट में मैं डायरेक्टली एग्जाम्पल सॉल्व करूंगा, तो उसके लिए भी आप मेरे साथ बने रहो। आई होप आपको ये बेसिक अपना multiplication समझ आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो Like कर दो, share कर दो। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हो। मेरे चैनल को Subscribe कर दो ऐसे ही वीडियोस के लिए, और साथ ही वो small friends big friends भी सीख लो। हमें तो वो पहले एग्जाम्पल में आए थे तो वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर वो ही आपके क्लियर नहीं होंगे तो आप यहाँ पर प्रॉपरली मल्टीप्लाई कर नहीं पाओगे। आपका जो आंसर है, आपका जो प्रोडक्ट आएगा वो करेक्ट आंसर नहीं होगा। तो आप वो भी सभी सीख लो, सभी के सभी कंसेप्ट, सभी के सभी फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, तो वो आप सीख लो। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आए हो। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.